तो हमास और हिजबुल्ला की डबल खत्रे को लेकर इसराइल में बहुत घबराहट है इन दोनों ने अब ऐसे हमले करने शुरू कर दिये हैं जिसमें इसराइल बुरी तरह से फस्ता हुआ नजर आ रहा है लेकिन नेतन याहु के सलहकार इसे इसराइल के लिए मौत का फंदा बता रही हैं हलाकि इसराइल के बात करें तो इसराइल के पास अब दो विकल्ब बचे हैं या तो वो सीजफायर कर दे या फिर इस युद को लंबे वक्त तक लड़ने के लिए तयार है लेकिन इसराइल सीसफायर करना नहीं चाता लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि लंबा युद लड़ने के लिए उसके पास अब हतियारों की कमी भी होने लगी है और हमास अब इसी बात का फायदा भी उठाने लगा है वीडियो के एक एक फ्रेम को बहुत गोर से देखिए हमास अपने से कई गुना शक्तिशाली इसरैल की सेना से कैसे लड़ रहा है ये वीडियो इसका उडारन है हमास के लड़ाके बेहद सस्ते रॉकेट जिनकी कीमत पुद सौ डॉलर भी नहीं होगी जमीन से दाग रही है इतना सस्ता और जोगार का रॉकेट हमास में तयार किया है कि इसरैल पहुंचक का है इन सस्ते से रॉकेट के लिए इसरैल को अपने लाखों डॉलर की मिसाइलें खर्च करने पड़ रही है क्योंकि घाजा की ओर से आया एक तिन का भी इसरैली डिफेंस के टार्गेट पर है और वो इसरैल की सीमा में दाखिल हो उससे पहले नर्तो नाबूत किया जाना जरूरी है हथियार शास्त्र समझे और युट में इसरैल के नुक्सान को समझे हमास का सस्ता रॉकेट इसरैल की महली बेसाइब कीमा 100 से 500 डॉलर कीमा लाखों डॉलर इसरैली खुफिया अजेंसी और इसरैली एरफोर्स की सारी टाकत इन जैसे बेहत कमजोर और हलके रॉकेट को रोकने में लग रही है हमास के अल्फुद्स ब्रिगट में ऐसा फ्रीन लगाया है कि इसरैल की परिशानी बढ़ गई है यहां आपको हमास के अल्फुद्स ब्रिगट के बारे में जरूर जानना चाहिए क्योंकि इसरैल के खिलाफ हमास की लड़ाई में अल्फुद्स ब्रिगट फ्रंट लाइन पर लड़ रहा है अल्फुद्स ब्रिगट घाजा में हमास के बाद नंबर दो संगठन है 1981 से ये संगठन फिलिस्तीन में इस्लामिक राज स्थापित करने के लिए इसरैल के साथ हिंसक जंग लड़ रहा है अल्फुद्स के टॉप लीडर का नाम है जियाद अल्नाखल ये खुद सीरिया की राजधानी दमिश्क में रहते हैं लेकिन वहीं से अपने लड़ातों को और देते रहते हैं हमास कैसे इसरैल की वार इसकरडिली का दूर निकाल रहा है इसकी कुछ और बीटेल आपको आगे दिखाएंगे क्योंकि युद्ध में जीत की गैरंटी आर्थिक नौकसान की दुलना में हमेशा बड़ी होनी चाहिए लेकिन इसरैल के साथ ऐसा नहीं हो रहा युद्ध में इसरैल को इतने बड़े पैमाने पर अपने संसाधनों और हथियारों का इस्तिमाल करना पड़ रहा है कि अमेरिका से अब इनकी सप्लाई शुरू हो गई है ठीक यहीं किस्सा युक्रेन में भी हुआ था दरसल युक्रेन में युक्रेन की सस्ति मिसाइलों के खिलाफ रूस को अपने करोडों डॉलर की मिसाइलों का इस्तिमाल करना पड़ रहा था हमास के सस्ते रॉकेट के खिलाप इस्राइल अपने महंगे मिसाइलों का इस्तेमाल कर रहा है यानि गाजा को जलाने की कीमत इस्राइल को भुगतनी पड़ रही है इस्राइल ने इससे भशने के लिए आस्पांग में अपने सबसे ख़तरनाथ परिंदे में से एक कोख पिंजरे से बाहर निकाला है इस परिंदे वाले हथ्यार की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि इस्राइल पर हमले के बाद हमास के लड़ा के सुरंगों में छिप जाते हैं जिसकी वज़े से इस्राइल की सेना को उन्हें ठिकाने लगाने में परिशानी होती है हमास ने घाजा में करीब 500 किलो मीटर लंगी सुरंगे बना रखी है ये सुरंगे अहनी आबादी वाले इलाकों से होकर गुजरती है और हमास के इन सुरंगों का ठाह लगा पाना इस्राइल की सेना के साथ वहां के कुफ्य आजेंसी मोसाद के लिए भी चुनोती बन गया है इस्राइल की मीडिया के मुताबिक इसी लिए इस्राइल ने अपने सबसे ताकतवर जासूसी घ्रोन एलबिट हरमेज 450 को घाजा में उतार दिया है तकी जमीन के नीचे बसी हमास की दुनिया का धक्षा निकाला जा सके और वहां छिपे हमास के एक एक लड़ाके को मौद के घाट उतारा जा सके इस्राइली मीडिया का दाबा है कि ये जासूसी ड्रोन नेकरानी के लिए बेहत कारगर है इसे इतना ताखतवर माना जाता है कि ये बाताल में छेपे दुश्मन का भी पता लगा सकता है इस्राइल की मीडिया के मुताबि ये ड्रोन एक बार में करीब 20 घंटे तक उड़ान भर सकता है इसकी रेंज करीब 300 किलोमीटर तक बताइए इस्राइल के पास हमास के खिलाफ लड़ने के लिए भी बहुत से हत्यार भी है जिनका इस्तिमाल इस्राइल युद जारी रहा तो जरूर कर सकता है दूसरी और ड्रोन के स्थे पर हमास भी कमजोर नहीं है कामिकाजी ड्रोन टेक्नोलोजी को इरान के जरीए हमास के आतंगवादियों तक पहुँचाया गया है इसके जरीए इसराइल की फौज के हरे एक मॉव्मिन्ट को हमास के लड़ा के पहले ही जान लेते है काले रंग का कमिकाजी ड्रोन आतंगाती हमला पर है इसी ड्रोन के जरीए अभी तक आईटियफ के खिलाफ हमास ओपरिशन को अन्जाम देते आया है ये योक्रेन में इस्तिमाल किये जा रहे इरान के शाहिद ड्रोन का सस्ता वर्जन है हमास की सुरंगों में अभी काफी हत्यार बचे हुए है जिससे जमिंदूज किये बिना हमास का संपून विनाश संभो नहीं है लेकिन इस्रेल के साथ परिशानी ये है कि हमास सी अकिला दुश्मन नहीं है लेबनन के हेजबुला भी है यमन के हूथी विद्रोही भी है जिनकी ओच से हमास के समर्थन में इस्रेल पर मिसाइलों और रॉकेट से हमले हो रहे है हालात इतने बत्तर हैं जैसे कभी भी किसी वीवक्त तीसरा विश्युद भड़ा पुठी यमन के हूथी विद्रोहियों ने फिर इस्रेल को निशाना बनाने की कोशिश की है इस स्वर्ट लेबनन के हेजबुला से भी जादा हमले इस्रेल पर हूथी कर रहे है इन हूथी विद्रोहियों का आका है इरा हूथी विद्रोहियों के मिसाइल होती विद्रोहियों को रोकने के लिए अमेरिका ने लाल सागर में अपना एरक्राफ्ट केरियर आइजन हावर उतारा है तो वहीं हिजबुल्ला के खिलाब भूमद सागर में जेराल फोर्ड पहरा दे रहा है इसराइल के पास खुद दुनिया का टॉप एरक्राफ्ट सिस्टम मौजूद है इसराइल इस वक्त गाजा में अपनी पूरी ताकस से जुटा हुआ है हवा में तबाह करने का दम रखता है इसराइल ने जब एरुट्री मिसाइल डिफन सिस्टम का टेस्ट किया था तो ये 100 पॉसेंट सफल रहा था हमास किसी भी स्तर पर एजरेल के सामने नहीं टिट सकता लेकिन सवाल है कि इस युद्ध का अंत क्या है क्या किसी साजिश के दयत पर शिमी एशिया को जलाने की कोशिश की जा रही है क्योंकि इस वक्त जो साफ दिख रहा है वो ये कि गाजा की आग में आम फिलिस्तीनी मर रहे है लेकिन उस आग में कई दूसरे देश हाथ से गहे है दरसर रूस, इरान और चीन ये तीनों नहीं चाहते कि महौल सान्थ हो क्योंकि इन तीनों देशों को पता है कि पस्षी मेशिया उनके दुसमन अमेरिका की कमजोर कड़ी है और इजराईल की वज़़で से अमेरिका दुनिया में अलग थलग पढ़ता जा रहा है क्योंकि गाजा में जो कुछ हो रहा उसके लिए अमेरिका को भी जिमेदार ठहराया जा रहा है। ये तीनों देश से इसका फायदा उठाना चाते हैं और इसलिए पश्यमेशिया के मुस्लिम देशों को अमेरिका के खिलाप हिन लोगों ने खड़ा करना शुरू कर दिया। इन सारे देशों के बीच इसरेल अमेरिका के खिलाप एक होने की ताकत उस लेवल पर कभी नहीं रही जैसा की दावा किया जाता रहा है। युद में कमजोर का मारा जानता है और हमास इसरेल से बहुत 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 कमजोर है। लहाजा घाजा चल रहा है। धूदू कब तक चलेगा कोई नहीं जानता। जानता थाजे जानता तक बहुत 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 थाज़ है।